शुक्रवार आधी रात को आए 6.4 तीव्रता के भूकंप से नेपाल में भारी जानमाल का नुकसान हुआ। आपदा में देश के उत्तर पश्चिमी जिलों में धरती के हिलने से काफी संख्या में लोगों की मौतें हो गई। इमारतों के गिरने और संचार संपर्क टूटने से हालात काफी खराब हो गए। काठमांडू पोस्ट और स्थानीय पुलिस सूत्रों के हवाले से खबर के मुताबिक पश्चिमी नेपाल में 129 लोगों की मौत जबकि 140 से ज्यादा लोग जख्मी। अफसरों के मुताबिक इमारतों के मलबे में कई लोगों के दबे होने से मौतों की संख्या बढ़ने की आशंका। नेपाल के अलावा भारत में भी भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। दिल्ली एनसीआर समेत यूपी और बिहार में आधी रात को लोग दहशत में घरों से बाहर निकल आए। नेपाल के उच्च स्तरीय अधिकारियों के हवाले से खबर दी है कि भेरी अस्पताल, कोहलपुर मेडिकल कॉलेज, नेपालगंज सैन्य अस्पताल और पुलिस अस्पताल भूकंप प्रभावितों के लिए खोल दिया गया। नेपाल में सभी हेली ऑपरेटरों को तैयार करने को कहा गया। प्रभावित क्षेत्रों से घायलों को एयरलिफ्ट करने की सुविधा नियमित उड़ान आवाजाही निलंबित कर दी गई। नेपालगंज हवाई अड्डे, सैन्य बैरक हेलीपैड पर एक एम्बुलेंस तैनात करने के निर्देश दिए गए। राष्ट्रीय भूकंप विज्ञान NCA के मुताबिक भूकंप का केंद्र नेपाल के अयोध्या से लगभग 227 किलोमीटर उत्तर और काठमांडू से 331 किलोमीटर पश्चिम उत्तर पश्चिम में जाजरकोट में 10 किलोमीटर की गहराई में था। करीब 11:32 पर आए इस भूकंप की वजह से लोगों को बदहवासी से घरों से बाहर निकलना पड़ा। नेपाल में एक महीने में तीसरी बार तेज भूकंप के झटके आए। अधिकारियों के मुताबिक आपदा के बाद घना अंधेरा होने के कारण गिरी हुई इमारतों और भवनों के अंदर से हताहतों के बाहर निकलने में काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। नेपाल में तबाही मचाने वाले भूकंप की तीव्रता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है, उसका असर दिल्ली एनसीआर समेत पूरे उत्तर भारत में देखा गया। बिहार के पटना, मध्य प्रदेश के भोपाल तक भूकंप के हल्के झटके महसूस किए गए। दिल्ली एनसीआर में लोग अपने घरों से बाहर निकल आए। हाई राइज बिल्डिंग में रहने वाले लोगों में अफरा तफरी देखी गई। दरअसल बीते हर महीने लगभग एक बार दिल्ली एनसीआर में भूकंप के झटके महसूस किए जा रहे हैं। पीएम मोदी ने नेपाल में आए भूकंप को लेकर दुख जताया। उन्होंने लिखा, नेपाल में भूकंप के कारण हुई जान हानि और क्षति से अत्यंत दुखी हूं। भारत नेपाल के लोगों के साथ एकजुटता से खड़ा हूं। हर संभव सहायता देने के लिए तैयार। हमारी संवेदनाएं शोक संतप्त परिवारों के साथ। हम घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना करते हैं। बता दें, नेपाल में देर रात एसडीआरएफ टीम की छुट्टी रद्द कर दी गई। बिना इजाजत कोई भी एसडीआरएफ के जवान छुट्टी पर नहीं जाएंगे। वहीं नेपाल से सटे uttar pradesh के जिलों में लखीमपुर खीरी, पीलीभीत, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, महाराजगंज जनपद के अपर जिलाधिकारी से फोन पर सूचनाएं प्राप्त की गई। सभी जनपदों में भूकंप के हल्के झटके महसूस किए गए। किसी भी जनपद के किसी भी जानहानि एवं अन्य किसी नुकसान की सूचना नहीं।